हलो दोस्तों आज हम आप सब के लिए लेका है एक बहुती बढ़िया वीडियो इस वीडियो में हम सीखने वाले कोई भी कंस्ट्रक्शन टाइप की फिल्ड टाइप की लोगोस हम सिंपली वे में कैसे ड्रो करें तो जैसे कि आप स्क्रीन में देख रहे हो इस टाइप की और इसको हम रखते है साइट में इस प्रकार से देन यहां से हम एक सप्रकल लेंगे उंसरग्ल के लिए ठाटन करेंगे और इसको कर देंगे येल्लोकट roz और इसको इस्ट इ Days कर्थे में इसवां आइसे रखने के बाद अब हम circle की जो outline है उसको कर देंगे white, right click करेंगे white के उपर तो outline white हो जाएगी और यहां से hairline से इसकी hairline बढ़ा देंगे इस प्रकार से, hairline बढ़ाने के बाद अब हम लेंगे pen tool, pen tool से बनाएंगे triangle इस प्रकार से, join कर देंगे इसे, line को भी सही से सीधी कर देंगे, इस प्रकार से, और हम save को कर देंगे, यह वाला color, करने के बाद इसकी outline को भी हमें white कर देना है, और यहां से इसकी outline को बढ़ा देना है, outline को बढ़ा देंगे, देन बनाएंगे एक और triangle, तो इसको copy paste करना है, और shift के साथ हमें छोटा करना है, ऐसे, देन इसको नीचे के और इस प्रकार से रखना है, इस प्रकार से थोड़ा adjust करना है, दोनों direction से, और इसकी जो headline है, इसको और थोड़ा ज़्यादा बढ़ा देंगे, इस प्रकार से, ऐसे, ऐसे बनाना है, देन हम बनाएंगे एक square, ऐसे, square को कर देंगे white color, इस प्रकार से, इसको ऐसे center पर रखेंगे, देन pen tool लेंगे, pen tool से ऐसे line बनाएंगे, सीधी line और center में रख देंगे, और इसकी hairline को यहाँ से बढ़ा देंगे, ऐसे, और hairline की color कर देंगे, यह वाले, इस इस direction में, ऐसे adjust कर देंगे, hairline बढ़ा देंगे, इतनी, और यहाँ से color पर right click कर देंगे, इस प्रकार से, तो यह लिजे हमारी construction type की logo ready है, control G से group कर देते हैं, तो यह लिजे हमारी logo ready है, उमीदें आप सब को हमारी logos बहुत पसंद आई होगी, तो हमारे channel को like, share and subscribe जरूर करें, Instagram के पे भी हमें follow करें, thank you.